जीवन देवता की साधना आराधना, लेखक पंडित श्री राम शर्मा आचार्य। जीवन साधना के सुनिश्चित सूत्र। उपासना पक्ष के चार चरण पिछले पृष्ठों पर बताए जा चुके हैं। एक, प्रातःकाल आंख खुलते ही नया जन्म। दो, रात्रि को सोते समय नित्य मरण। तीन, नित्य कर्म से निवृत्त होने के बाद जप ध्यान वाला भजन। चार, मध्यान्ह के बाद मनन के क्रम में अपनी स्थिति का विवेचन और उदात्तीकरण। कुछ दिन के अभ्यास से इन चारों को दिनचर्या का अविच्छिन्न अंग बना लेना सरल संभव हो जाता है। इष्ट देव के साथ अनन्य आत्मीयता स्थापित कर लेना, उसके ढांचे में ढलने का प्रयत्न करना, यही सच्ची भगवत भक्ति है। द्वैत को अद्वैत में बदलना इसी आधार पर बन पड़ता है। सत्प्रवृत्तियों के समुच्चय परमात्मा के साथ लिपटने की वास्तविकता को इसी आधार पर परखा जा सकता है। जीवन क्रम में शालीनता, सद्भाव, उदारता, सेवा संवेदना जैसी उमंगें अंतराल में उठती है या नहीं? आग के संपर्क में आकर ईंधन भी अग्नि बन जाता है। ईश्वर भक्त में अपने इष्ट देव की अनुरूपता उभरनी चाहिए। इस कसौटी पर हर किसी की भक्ति भावना में कितनी यथार्थता है, इसकी जांच परख की जा सकती है। भगवान का अनुग्रह भी इसी आधार पर जांचा जाता है। जहां सूर्य की किरणें पड़ेंगी, वहां गर्मी और रोशनी अवश्य दृष्टिगोचर होगी। ईश्वर का सानिध्य निश्चित रूप से भक्तजनों में प्रामाणिकता और प्रखरता की विभूतियां अवतरित करता है। इस आधार पर उसका चिंतन, चरित्र और व्यवहार उत्कृष्ट आदर्शवादिता की हर कसौटी पर खरा उतरता चला जाता है। सच्ची और झूठी भक्ति की परीक्षा हाथों हाथ होती चलती है। यह प्रतीत होता रहता है कि समर्थ सत्ता की अनुग्रह हाथों हाथ प्राप्त होने की मान्यता पर उपासना खरी उतरी है या नहीं। आत्मोत्कर्ष का दूसरा अवलंबन है साधना। साधना अर्थात जीवन साधना। साधना अर्थात अस्त व्यस्तता को सुव्यवस्था में बदलना। इसके लिए दो प्रयास निरंतर जारी रखने पड़ते हैं। एक, अभ्यस्त दुष्प्रवृत्तियों को बारीकी से देखना, समझना, उन्हें उखाड़ने के लिए अनवरत प्रयत्नशील संघर्षशील रहना। दूसरा कार्य है मानवीय गरिमा के अनुरूप जिन सत्प्रवृत्तियों की अभी कमी मालूम पड़ती है, उनकी आवश्यकता उपयोगिता को समझते हुए उसके लिए आकुलता स्तर का मानस बनाना। यह उभयपक्षीय क्रम जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में व्यवहृत होते चले जाए तो समझना चाहिए कि जीवन साधना साधने का सरंजाम जुटा।
माना कि कार्य समय साध्य और श्रम साध्य है, फिर भी वह असंभव नहीं है। कछुआ धीमी गति से चलकर भी बाजी जीत गया था। असफल तो वे खरगोश होते हैं जो क्षणिक उत्साह दिखाने के उपरांत मन बदल देते और इधर उधर भटकते हैं। स्थिरता, तत्परता और तन्मयता हर प्रसंग में सफलता का श्रेष्ठ माध्यम बनती है। जीवन साधना के लिए भी किया गया प्रयत्न सफल होकर ही रहता है। किसान अपने खेत में खपतवार उखाड़ता रहता है, कंकड़ पत्थर बीनता रहता है, इसे परिशोधन कहा जा सकता है। जानवरों, पक्षियों से खेत की रखवाली करना भी इसी स्तर का कार्य है। कीटनाशक दवाओं का प्रयोग भी इसी उद्देश्य की पूर्ति के लिए है। खेत में खाद पानी लगाना पड़ता है, यह परिपोषण पक्ष है। निराई गुड़ाई का एक उद्देश्य यह भी है कि जमीन पोली बनी रहे, जड़ों में धूप हवा की पहुँच बनी रहे। फसल को उगाने का यही तरीका है। जीवन को सुविकसित करना भी एक प्रकार का कृषि कार्य है। इसके लिए भी इस नीति को अपनाना होता है। शरीर में मल, मूत्र, पसीना, कफ आदि के द्वारा सफाई होती है। स्नान का उद्देश्य भी यही है। सफाई से संबंधित अनेक उपक्रम इसीलिए चलते हैं कि विषाणुओं का आक्रमण न होने पाए। सर्दी गर्मी से बचने के लिए अनेक प्रयत्न भी इसी उद्देश्य से किए जाते हैं कि हानि पहुंचाने वाले तत्वों से निपटा जाता रहे। जीवन भी एक शरीर है, उसे गिराने के लिए पग पग पर अनेकानेक संकट, प्रलोभन, दबाव उपस्थित होते रहते हैं। उनसे निपटने के लिए सतर्कता न बरती जाए तो बात कैसे बने? चोर उचक्कों, ठगों, उद्दंडों की उपेक्षा न होती रहे तो वे असाधारण क्षति पहुंचाए बिना न रहेंगे। दुष्प्रवृत्तियां जन्म जन्मांतरों से संचित पशु प्रवृत्तियों के रूप में स्वभाव के साथ गूंथी रहती है। फिर निकटवर्ती लोग जिस राह पर चलते हैं और जिस स्तर की गतिविधियां अपनाते हैं वे भी प्रभावित करती हैं और अपने साथ चलने के लिए ललचाती है। जो कुछ बहुत जनों द्वारा किया जाता दिखता है, अनुकरण प्रिय स्वभाव भी उसकी नकल बनाने लगता है। इतना विवेक तो किन्हीं विरलों में ही पाया जाता है कि वे उचित अनुचित का विचार करें, दूरवर्ती परिणामों का अनुमान लगाएं और सन्मार्ग पर चलने के लिए बिना साथियों की प्रतीक्षा किए एकाकी चल पड़ने का साहस जुटाएं। आमतौर से लोग प्रचलित ढर्रे पर चलते देखे गए हैं। पत्ते और धूलिकरण हवा के रुख के साथ उड़ने लगते हैं। दिशाबोध उन्हें कहाँ होता है? यही स्थिति लोकमानस के संबंध में भी कही जा सकती है। नीर क्षीर की विवेक बुद्धि तो कम दिख पड़ने वाले राजहंसों में ही होती है। अन्य पक्षी तो ऐसे ही कूड़ा कचरा और कीड़े मकोड़े खाते देखे गए हैं।
किसी वस्तु का प्राप्त कर लेना एक बात है और उसका सदुपयोग बन पड़ना सर्वथा दूसरी। स्वास्थ्य सभी को मिला है, पर उसे बनाए रखने में समर्थ विरले ही होते हैं। अधिकांश तो असंयम अपनाते और उसे बर्बाद ही करते हैं। बुद्धि का सदुपयोग कठिन है, चतुर कहने वाले लोग भी उसे कहाँ कर पाते हैं। धन कमाते तो सभी है, पर उसका आधा चौथाई भाग भी सदुपयोग में नहीं लगता। उसे जिन कामों में जिस तरह खर्चा जाता है, उससे खर्चने वालों की, उनके संपर्क में आने वालों की तथा सर्वसाधारण की बर्बादी ही होती है। प्रभाव का उपयोग प्रायः गिराने, दबाने, भटकाने में ही होता रहता है। इसे समझदार कहे जाने वाले मनुष्य की नासमझी ही कहा जाएगा। यह व्याधि सर्वसाधारण को बुरी तरह ग्रसित किए हुए है। इसी को कहते हैं राजमार्ग छोड़कर मृग तृष्णा में भूल भलैयों में भटकना। जीवन संपदा के संबंध में भी यही बात है। जन्म से मरण पर्यंत पेट प्रजनन ऐसी सामूहिक बातों में ही आयुष्य बीत जाता है। आवारागर्दी में दिन कट जाता है। हर व्यक्ति की मनस्थिति परिस्थिति अलग होती है। यही बात दुर्गुणों और सद्गुणों की न्यूनाधिकता के संबंध में भी है। किसी अपने में क्या सुधार करना चाहिए और किन सत्प्रवृत्तियों को संवर्धन, गुण, कर्म, स्वभाव के क्षेत्र में करना है, यह आत्मसमीक्षा के आधार पर सही विश्लेषण होने के उपरांत ही संभव है। इसके लिए कोई एक निर्धारण नहीं हो सकता है। यह कार्य हर किसी को स्वयं करना होता है। दूसरों को तो थोड़ा बहुत परामर्श ही काम दे सकता है। नित्य निरंतर हर कोई किसी के साथ नहीं रहता। फिर रोग का कारण और निदान जानते हुए उपचार का निर्धारण कोई अन्य किस प्रकार कर सके। थोड़े समय तक संपर्क में आने वाला केवल उतनी ही बात जान सकता है जितनी कि मिलन काल में उभर कर सामने आती है। यह सर्वथा अधूरी रहती है, इसलिए अन्यान्यों के परामर्श पर पूरी तरह निर्भर नहीं रहा जा सकता। यह कार्य स्वयं अपने को ही करना पड़ता है। इसमें भी एक कठिनाई यह है कि मानसिक संरचना के अनुसार हर व्यक्ति अपने को निर्दोष मानता है, साथ ही सर्वगुण संपन्न भी समझता रहता है। यह स्थिति सुधार और विकास दोनों में बाधक है। जब तक कमी का आभास न हो तब तक उसकी पूर्ति का तारतम्य कैसे बने। अस्तु, आत्मविकास के मार्ग पर चलने वाले, जीवन साधना के मार्ग पर अग्रसर होने के इच्छुक प्रत्येक व्यक्ति को चाहिए कि निष्पक्षता की मनोभूमि विकसित की जाए। खास तौर से अपने संबंध में उतना ही तीखापन होना चाहिए जितना कि आमतौर से दूसरे के दोष दुर्गुण ढूंढने में हर किसी का रहता है।
आरोप लगाने और लांछित करने में हर किसी को प्रवीण पाया जाता है। इस सहज वृत्ति को ठीक उल्टा करने से आत्मसमीक्षा की वह प्राथमिक आवश्यकता पूरी होती है, जिसके बिना व्यक्तित्व का निखार प्रायः असंभव ही बना रहता है। वह न बन पड़े तो किसी को भी महानता अपनाने और प्रगति के उच्च शिखर तक पहुँचने का अवसर मिल ही नहीं सकता। क्या करें? इस प्रश्न के उत्तर में एक पूरक प्रश्न यह उत्पन्न होता है कि क्या नहीं हो रहा है और ऐसे क्या अनुपयुक्त हो रहा है जिसे नहीं सोचा या नहीं किया जाना चाहिए था। किन्हीं सुविकसित और सुसंस्कृत बनने वालों के निजी दृष्टिकोण, स्वभाव और दिशा निर्धारण को समझते हुए यह देखा जाना चाहिए कि वैसा कुछ अपने से बन पड़ रहा है या नहीं। यदि नहीं बन पड़ रहा है तो उसका कारण और निवारण क्या हो सकता है। इस प्रकार के निर्धारण जीवन साधना के साधकों के लिए अनिवार्य रूप से आवश्यक है, जो अपनी त्रुटियों की उपेक्षा करता रहता है, जो अगले दिनों अधिक प्रखर और अधिक प्रमाणिक बनने की बात नहीं सोच सकता, उस प्रकार की योजना बनाकर उनके लिए कटिबद्ध होने की तत्परता नहीं दिखा सकता, उसके संबंध में यह आशा नहीं की जा सकती कि वह किसी ऐसी परिस्थिति में पहुँच सकेगा जिसमें अपने को गर्व गौरव अनुभव करने का अवसर मिल सके। साथ ही दूसरों का सहयोग सम्मान पाकर अधिक ऊँची स्थिति तक पहुँच सकना संभव हो सके। साधक के लिए आलस्य, प्रमाद, असंयम, अपव्यय एवं उन्मत्त और अस्त व्यस्त रहना प्रमुख दोष है। अचिंत्य चिंतन और अकर्मों को अपनाना तथा पतन पराभव के यही दो कारण हैं। संकीर्ण स्वार्थपरता में अपने को जकड़े रहने वाली अपनी और दूसरों की दृष्टि में गिर जाते हैं। उत्कृष्टता और आदर्शवादिता से जो रिश्ता तोड़ लेने पर ओछे लोग समझते हैं कि इस आधार पर नफे में रहा जा सकेगा, पर बात यह है कि ऐसों को सर्वसाधारण की उपेक्षा सहन पड़ती है और असहयोग की शिकायत बनी रहती है। अपना चिंतन, चरित्र, स्वभाव और व्यवहार यदि ओछेपन से ग्रसित हो तो उसे उसी प्रकार धो डालने का प्रयत्न करना चाहिए, जैसे कि कीचड़ से सन जाने पर उस गंदगी को धोने का अविलंब प्रयत्न किया जाता है। गंदगी से सने फिरना किसी के लिए भी अपमान की बात है। इसी प्रकार मानवीय गरिमा से अलंकृत होने पर भी क्षुद्रताओं और निकृष्टताओं का परिचय देना न केवल दुर्भाग्य सूचक है, वरन साथ में यह अभिशाप भी जुड़ता है कि कोई महत्वपूर्ण, उत्साहवर्धक और अभिनंदनीय प्रगति कर सकने का आधार कभी हाथ ही नहीं आता।
पेट भरने और परिवार के लिए मरते खपते रहना किसी भी गरिमाशील के लिए पर्याप्त नहीं हो सकता। इसी नीति को तो पशु पक्षी और कीट पतंग ही अपनाते रहते हैं और मौत के दिन किसी प्रकार पूरे कर लेते हैं। यदि मनुष्य भी इसी कुचक्र में पीसता और दूसरों को पीसता रहे तो समझना चाहिए कि उसने मनुष्य जन्म जैसे देवी दुर्लभ संपदा को कौड़ी मोल गंवा दिया। नित्य आत्मविश्लेषण, सुधार सत्प्रवृत्तियों के अभिवर्धन का क्रम यदि जारी रखा जाए तो प्रगति के लक्ष्य उपलब्ध करने की दिशा में अपने क्रम से बढ़ चलना संभव हो जाता है। इंद्रिय संयम, समय संयम, अर्थ संयम और विचार संयम को व्यावहारिक जीवन की तपश्चर्या माना गया है। तप से संपत्ति और संपत्ति से सिद्धि प्राप्त का सत्य सर्वविदित है। दुष्प्रवृत्तियों से अपने को बचाते रहने की संयमशीलता किसी को भी सशक्त बना सकने में समर्थ हो सकती है। यह राजमार्ग अपनाकर कोई भी समुन्नत होते हुए अपने आप को देख सकता है। समझदारी, ईमानदारी, ज़िम्मेदारी और बहादुरी के चार सद्गुण यदि अपने व्यक्तित्व के अंग बनाए जा सके, उन्हें पुण्य परमार्थ स्तर का माना जा सके तो अपना आपा देखते देखते इस स्तर का बन जाता है कि अपने सुख बांटने और दूसरों का दुख बटा लेने की उदार मनोदशा विनिर्मित होने लगे। जीवन साधना इसी आधार पर सधती है। मनुष्य जन्म को सार्थक इन्हीं आधारों को अपनाकर बनाया जा सकता है।